प्रत्यासी बविता साकेत ने रीवा के कलेक्टेट परुचगर परचा दाखिल किया बविता साकेत पिछली बार भी मनगमा विधानसबा से कांग्रेस की प्रत्याशी थी उनको 45,000 से ज़्यादा वोट मिले थे इस बार भी कांग्रेस ने उन पर विश्वाज चताया है पत्रकारों से बातचीत करते हुए बविता साकेत ने क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते हैं कांग्रेस ने मुझे मुझे मोका दिया तो मैं सबसे पहले सिर सनेत्रत और जिले के सभी हमारे सहयोगी और जो हमारे मन्यमव विधानसबा की टीम है और हमारे सहयोगी साथी मैं सबको दिल की गहराहिस दन्नवाद देना चाहूँगी मुझे कांग्रेस पार्टी ने मनियावा विधानसभा से दुबारा मौकर दिया है मैं सबसे पहले मेरी प्राथमिक्तो होगी क्योंकि मनियावा विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है कि जब से पंडी स्रीयों स्रीनिवास दिवारी जी नहीं रहे उसके बाद से नहीं कोई भी कांग्रेस कारकाल का काम हुआ है और दादाजी के समय का काम है मनियावा विधान सभा में यृण नहीं है सिक्षा की बिल्कुल भी विवस्ता नहीं इस्वासत की बिल्कुल नहीं है तो मेरी सबसे पहले प्रात्मिक्ता होगी कि अच्छी सिक्षा हो और पानी भी नहीं है वहाँ, लाल गाउं में तो पानी लोग नहाने के लिए और वर्तन धुलने के लिए भी खरीते हैं, तो पानी की भी मेरी प्रात्मिक्ता होगी, और सबसे बड़ी मेरी प्रात्मिक्ता ह कि मनियमा विधान सभा के लोग जो भी मद्द्रदेस के कोने में जाइए तो मजदूरी करते दस से 5,000 की करते हैं मेरा एक सबसे पहले में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनती है और जनता मुझे मौका देती है तो मैं सबसे पहले वहां सब्मानी कमलनाजी जो हमारे SSP मुखमंत्री बनने जा रहे हैं तो सबसे पहले में उद्यूक लगवाने का काम करूंगी ताकि वहां के जो भी रोजगार बाहर बाहर बटकते हैं उनको रोजगार मिल सके हैं हमारे पार्टी में कोई बगावत नहीं आप दो बार की विधायक रह चुकी हैं आपको टिकट नहीं मिली कांग्रेस पार्टी में कंदे से कंदा मिला के आठो विधान सब्सक्राइब जिताने का काम कर रहे हैं सब कोई हम साथ में हैं ताजातरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाए और देखते रहें न्यूज नेटवर्क टुडे